नमस्कार साथियों, आप देख रहे हैं YouTube channel education portal Krishna. आज हम लोग इस वीडियो के माध्यम से राज्य शिक्षा शोध एवं प्रशिक्षण परिषद बिहार पटना के अंतर्गत एक प्रेस विज्ञप्ति जारी किया गया है और उस प्रेस विज्ञप्ति के माध्यम से कहा गया है कि प्रारंभिक नियोजित शिक्षकों के लिए मूल्यांकन यानी कि दक्षता परीक्षा 2023 में पुनः आयोजित की जाएगी। यह बिहार सरकार शिक्षा विभाग के द्वारा प्रेस विज्ञप्ति जारी है और इस वीडियो के माध्यम से हम लोग यह भी समझेंगे कि इस मूल्यांकन में यानी कि इस दक्षता परीक्षा में पास होने के लिए आरक्षित और अनारक्षित कोटि के लिए कितने प्रतिशत अंकों की आवश्यकता होती है। इसके बाद इसका पाठ्यक्रम यानी कि इस दक्षता परीक्षा का पाठ्यक्रम क्या-क्या होगा, किस प्रकार के प्रश्न पूछे जाएंगे, प्रश्न पूछने का स्तर किस क्लास तक होगा और कठिनाई स्तर को यदि देखेंगे तो उसका स्तर कहाँ तक जाएगा, इस बात को समझेंगे। इसके बाद यह भी हम लोग समझेंगे कि ऑनलाइन आवेदन करने की जो तिथि है वह कब से कब तक है। उसके बाद वेरिफिकेशन एचएम के द्वारा होगा, उसके बाद जिला भेजा जाएगा तो उसकी तिथि कब से कब है। फिर ऑनलाइन एडमिट कार्ड प्राप्त करने की परीक्षा तिथि, परीक्षा का स्थान कहाँ है और इसके बाद परीक्षा कितने बजे से कितने बजे संपन्न कराई जाएगी, सारे बिंदुओं पे हम लोग चर्चा करने वाले हैं। सबसे पहले हम लोग इस बात को समझते हैं कि नियमावली 2006 और 2008 जिसको संशोधित किया गया था, संशोधित 2015 के आधार पर जिन शिक्षकों की नियुक्ति हुई है, तो नियुक्ति के बाद तीन साल पूरा होने के पश्चात उसे दक्षता परीक्षा में यानी कि इसी प्रकार की जो दक्षता परीक्षा पहले हुई थी उसमें उसे पास होना जरूरी था और पास होने के बाद ही उसके वेतन वृद्धि का लाभ यानी कि उन शिक्षकों को वेतन वृद्धि का लाभ दिया जा सकता है। बहुत सारे ऐसे नियोजित शिक्षक हैं जिन्होंने अभी तक भी दक्षता क्वालिफाई नहीं किए हैं, तो उनके लिए यह एक बहुत अच्छा मौका मिला है शिक्षा विभाग की ओर से। इस बार जो बचे हुए शिक्षक हैं वो ज़रूर से ज़रूर प्रयास करेंगे और इस परीक्षा को सफल बनाएंगे और इस परीक्षा में क्वालिफाई होकर के अपने वेतन वृद्धि का लाभ जरूर प्राप्त करेंगे। और विशेष इसमें उस प्रेस विज्ञप्ति में क्या जारी है उसको हम लोग समझने का प्रयास करते हैं बोर्ड पर आकर के, लेकिन जो मुख्य बातें हैं जिसे हम लोगों को जानना जरूरी है उसी बात की चर्चा करेंगे। तो सबसे पहले जो मूल्यांकन हुआ था वह प्रथम मूल्यांकन पंद्रह दस दो हज़ार नौ को हुआ था, यानी कि 2006, 2008 और 2015 नियमावली के आधार पर जिन शिक्षकों की नियुक्ति हुई थी तीन वर्ष पूरा होने के बाद पहला उन शिक्षकों का मूल्यांकन पंद्रह दस दो हज़ार नौ को हुआ था। उसके बाद दूसरा मूल्यांकन बीस दो दो हज़ार ग्यारह को हुआ था, फिर तीसरा मूल्यांकन उन्नीस दस दो हज़ार तेरह को और चतुर्थ मूल्यांकन उन्नीस सात दो हज़ार सोलह को हुआ था। उस प्रेस विज्ञप्ति में सारी बातें इंगित की गई है। उसी प्रेस विज्ञप्ति के माध्यम से जो महत्वपूर्ण पॉइंट्स है उसको यहाँ पे मैं नोट करके रखा हूँ। अब कही जा रही है पुनः शिक्षा विभाग के द्वारा कि जो शिक्षक बच गए हैं, जो शिक्षक दक्षता यानी कि यह मूल्यांकन से गुजर रहे हैं, जो वो सफल अभी तक हो चुके हैं या तो किसी कारणवश इस दक्षता परीक्षा में शामिल नहीं हो पाए हैं, तो वह सारी चीज़ों को, सारी प्रक्रियाओं से गुजर चुके हैं, हर चीज़ उनको इसके बारे में, इस परीक्षा के बारे में जानकारी है। अब पंचम मूल्यांकन जो कि पाँचवें बार मूल्यांकन किया जा रहा है, यह तेईस चार दो हज़ार तेईस को होगा। इसको ध्यान रखिएगा, तेईस चार दो हज़ार तेईस को यह मूल्यांकन की तिथि है, यानी इसी दिन परीक्षा संपन्न होगी। और स्थान पटना के विभिन्न सेंटरों पर होगा, यानी कि पटना में स्थान बनाया गया है, वहाँ अलग-अलग सेंटरों पे उन शिक्षकों का जो अभी तक सफल नहीं हो पाए हैं उनका मूल्यांकन यानी कि उनकी परीक्षा संपन्न होगी। समय भी निर्धारित है, 12 बजे से 2 बजे तक लिया जाएगा, यानी कि 12 से 2 है, 2 घंटे का समय मिलेगा और उसमें अनेक प्रकार के प्रश्न होंगे, उन प्रश्नों को सोल्व करना होगा। तो सबसे पहले परीक्षा के पहले हम लोग जानकारी प्राप्त कर लेते हैं कि जनरल कैंडिडेट जो है, सामान्य कोटि यानी कि सामान्य वर्ग के जो कैंडिडेट है, चाहे वह महिला हो या पुरुष, तो उसको 45 प्रतिशत अंक लाना जरूरी है। यदि वह 45 प्रतिशत अंक लाते हैं तो निश्चित रूप से वह इस परीक्षा में सफल हो जाएंगे। यानी कि यदि 100 प्रश्नों की संख्या हो तो उसमें मात्र आपको 45 प्रश्न सही सही जवाब देना है तो आप सफल हो जाएंगे। उसके बाद यह तो हो गई अनारक्षित कोटि का, यानी कि जनरल कैंडिडेट के लिए, चाहे महिला हो या पुरुष, दोनों के लिए। यदि आरक्षित कैटेगरी में ओबीसी, ईबीसी, एससी, एसटी है और महिला और पुरुष दोनों के लिए यह बताया गया है कि इसमें मात्र 40 प्रतिशत यानी 100 में 40 अंक ही लाना आपका जरूरी है। तो यह हो गया कि किस प्रकार से कितने अंक लाएंगे जो कि आप क्वालिफाई करेंगे। अब हम लोग प्रश्न का जो प्रारूप होगा, प्रश्न का जो पैटर्न होगा, इस पे भी फोकस होते हैं। तो विषय वस्तु से, यानी कि जो आपका सब्जेक्ट है, जिस सब्जेक्ट से आप जुड़े हुए हैं, तो उस विषय वस्तु से साठ से पैंसठ से सत्तर प्रतिशत प्रश्न पूछे जाएंगे।
हो सकता है कि 70 प्रश्न पूछा जाए, यानी कि पैंसठ से 70 के बीच में भी रह सकता है। उसके बाद शिक्षण कौशल से 20 प्रतिशत यानी कि 20 प्रश्न पूछे जाएंगे। यदि 100 प्रश्न पूछा जाता है तो 70 प्रश्न विषय वस्तु से होगा, शिक्षण कौशल से 20 प्रश्न होगा, अभिरुचि एवं रीजनिंग यानी कि तार्किक प्रकार के प्रश्न होते हैं उससे 10 प्रश्न पूछे जाएंगे और इन प्रश्नों का स्तर कक्षा एक से कक्षा आठ तक होगा। लेकिन यदि कठिनाई स्तर को देखा जाए तो इसमें स्पष्ट रूप से वर्णन किया गया है कि माध्यमिक यानी कि जो दसवें मैट्रिक का जो कक्षा है यानी कि माध्यमिक का जो कक्षा है उसका भी यानी कि वहाँ तक कठिनाई स्तर का प्रश्न पूछा जा सकता है। तो यह प्रश्न पत्र प्रारूप हम लोग देखें। उसके बाद परीक्षा का जो कार्यक्रम है इसको हम लोग बाद में देखेंगे। इसके पहले आवश्यक निर्देश को समझते हैं। तो आवश्यक निर्देश में नियमावली 2006 एवं 2008 के नियोजित शिक्षक ही पात्र होंगे। नियमावली 2006 और 2008, इस पे विशेष रूप से ध्यान दीजिएगा। 2006 और 2008 के नियमावली यानी शिक्षक नियोजन नियमावली के आधार पर जिन शिक्षकों की नियुक्ति हुई है, जो शिक्षक अभी तक इस पात्रता परीक्षा में, जो शिक्षक अभी तक इस मूल्यांकन यानी कि इस दक्षता परीक्षा में सफल नहीं हो पाए हैं और वह शिक्षक 2006 से 2008 के नियमावली के आधार पर नियुक्त हैं, तो वही शिक्षक पात्र हैं, यानी कि वही शिक्षक इसमें आवेदन करेंगे। उसके बाद बीटेट और सीटेट पास है, यानी कि इस नियमावली के तहत यदि आप पहले से बीटेट या तो सीटेट किए हुए हैं तो उसके लिए यह ज़रूरी नहीं है। इसके बाद और भी उस प्रेस विज्ञप्ति के माध्यम से जो बताई गई है बातें उसकी भी चर्चा हम लोग करेंगे, लेकिन हम लोग कार्यक्रम को देख लेते हैं, उसके बाद अंत में उसकी चर्चा कर लेंगे। ऑनलाइन आवेदन, तो ऑनलाइन आवेदन करने की तिथि पच्चीस दो यानी कि पच्चीस फरवरी से प्रारंभ हो जाएगी और ग्यारह तीन दो हज़ार तेईस तक चलेगी। पच्चीस फरवरी से प्रारंभ है, इसमें आप ऑनलाइन आवेदन कर देंगे। उसके बाद प्रिंट कॉपी, ऑनलाइन आवेदन जब आप करेंगे तो उसमें से जो प्रिंट कॉपी आपको मिलेगी तो उसका वेरिफिकेशन करवाना है एचएम के द्वारा, प्रधान शिक्षक के द्वारा, यानी कि उसका वेरिफिकेशन यानी कि सत्यापन के बाद पुनः उसे जिला कार्यालय में जमा कर दिया जाएगा। तो इसकी तिथि पच्चीस दो से तेरह तीन दो हज़ार तेईस है। पच्चीस, सपोज कीजिए कि आप पच्चीस दो को ऑनलाइन किए, उसी दिन प्रिंट आउट प्रिंट कॉपी निकाले और एचएम से सिग्नेचर कराने के बाद उसका सत्यापन होने के बाद आप जिला कार्यालय को सुपुर्द कर दिए, तो उसी दिन भी कर सकते हैं, एक ही दिन में। इसलिए रखा गया है कि पच्चीस दो से तेरह तीन दो हज़ार तेईस तक है। उसके बाद ऑनलाइन वेरिफिकेशन होगा आपका उस फॉर्म का, और ऑनलाइन वेरिफिकेशन की तिथि सत्ताईस दो दो हज़ार तेईस से प्रारंभ हो जाएगी और पंद्रह तीन दो हज़ार तेईस तक यह चलेगी। फिर ऑनलाइन एडमिट कार्ड प्राप्त करने की तिथि है तेरह चार दो हज़ार तेईस से, यानी कि तेरह चार दो हज़ार तेईस से एडमिट कार्ड ऑनलाइन के माध्यम से आप डाउनलोड कर सकते हैं और तेईस चार दो हज़ार तेईस यानी कि जिस दिन परीक्षा होगी उस दिन तक भी आप डाउनलोड करके परीक्षा में बैठ सकते हैं। उसके बाद परीक्षा की तिथि, इसे तो समझ ही चुके हैं कि यह परीक्षा तेईस चार दो हज़ार तेईस को संपन्न होगी पटना के विभिन्न सेंटरों पर। और अंत में जब परीक्षा संपन्न हो जाएगी तो सत्ताईस चार दो हज़ार तेईस को औपबंधित आंसर की यानी कि जो उत्तर कुंजी है औपबंधिक उत्तर कुंजी जारी किया जाएगा। और उत्तर कुंजी देख करके आप कितने प्रश्नों का जवाब दिए हैं, कहाँ पे आपको किस प्रश्न में डाउट है कि उत्तर कुंजी में वह प्रश्न स्पष्ट नहीं है, गलत है आपके अनुसार से, तो आपत्ति करने का यानी कि ऑब्जेक्शन ऑब्जेक्शन डालने का यह भी तिथि निर्धारित है सात पाँच दो हज़ार तेईस को। अब आवश्यक निर्देश में कुछ महत्वपूर्ण बातें हैं जिसे हम लोग उस प्रेस विज्ञप्ति के माध्यम से समझने का प्रयास करेंगे। बिहार सरकार शिक्षा विभाग, राज्य शिक्षा शोध एवं प्रशिक्षण परिषद, बिहार पटना प्रेस विज्ञप्ति है, जिसमें मुख्य बातें की चर्चा हम लोग शुरू में कर चुके हैं और जो आवश्यक बातें छूटी हुई थी उसकी ही चर्चा करने वाले हैं। तो यहाँ से देखिए कि यह पॉइंट तीसरा से इसकी बातें हो चुकी है कि बीटेट सीटेट उत्तीर्ण नियोजित शिक्षकों को इस परीक्षा में सम्मिलित होने की आवश्यकता नहीं है। इसके बाद तीसरा पॉइंट को हम लोग बारीकी से अध्ययन करेंगे कि बिहार प्रारंभिक शिक्षक नियोजन एवं सेवा शर्त नियमावली 2006-2008 के अनुसार से वर्ष 2006, 2007, 2010 एवं अनुकंपा के आधार पर नियुक्त नियोजित शिक्षकों को वेतन वृद्धि हेतु दक्षता जांच परीक्षा में उत्तीर्ण होना जरूरी हो जाता है। इस हेतु नियोजित शिक्षकों के अधिकतम तीन अवसर दिया जाता है। माननीय सर्वोच्च न्यायालय द्वारा पारित आदेश के आलोक में दक्षता जांच परीक्षा में तीन बार अनुत्तीर्ण शिक्षकों को छह माह का प्रशिक्षण के उपरांत चतुर्थ अवसर प्रदान करने का दिए गए आदेश के आलोक में ऐसे शिक्षक दक्षता जांच परीक्षा में शामिल होने हेतु आवेदन कर सकते हैं। स्पष्ट है। उसके बाद है कुछ ऐसे भी शिक्षक हैं अभी तक दक्षता जांच परीक्षा में या तो शामिल नहीं हुए या परीक्षा में ही सम्मिलित नहीं हुए, परंतु परंतु अनुत्तीर्ण हो चुके हैं, फलस्वरूप इनकी वेतन वृद्धि अभी तक लंबित है। ऐसे शिक्षकों को निर्देश दिया जाता है कि विभिन्न वर्षों यथा 2009, 2010, 2013 और 2016 में राज्य शिक्षा शोध एवं प्रशिक्षण परिषद बिहार पटना द्वारा आयोजित दक्षता परीक्षा में सम्मिलित नहीं हुए हैं एवं जिनकी सेवा तीन वर्ष पूरी हो चुकी है, वे निश्चित रूप से इस परीक्षा में सम्मिलित हों, अन्यथा उन्हें इस अवसर का उपभोग कर लिया माना जाएगा। तदनुसार नियमानुसार अनुशासनिक कार्रवाई की जाएगी। यह हो गया। उसके बाद इसी प्रकार से आप चौथे पॉइंट को यहाँ से यहाँ तक पढ़िएगा, बहुत सारे बातें इसमें लिखी हुई है। उसके बाद पांचवा पॉइंट में है कि वैसे शिक्षक जो पूर्व परीक्षा में कदाचार के आरोप में, इसकी चर्चा हो चुकी है, वह भी शामिल होंगे। फिर इसके बाद आगे है कि वैसे शिक्षक जिनका सेवा तीन वर्ष पूर्ण हो चुकी है एवं किसी कारणवश आवेदन नहीं भर पाए हैं, इसकी भी हम लोग चर्चा किए। उसके बाद आगे इस प्रकार से है कि विगत वर्षों की परीक्षाओं में कुछ आवेदकों के द्वारा अपने मूल आवेदन पत्र में सामान्य श्रेणी अंकित किया गया था। परीक्षाफल प्रकाशन के उपरांत कुछ शिक्षकों के द्वारा जाति कोटि में संशोधन हेतु आवेदन दिया गया था। तो इसमें जो गलती किए हैं उसको इस आधार पे आप सुधार करेंगे। फिर दृष्टिबाधित और निःशक्त एवं हाथ से लिखने में लाचार व्यक्ति, उसके लिए एक विशेष प्रकार की सुविधा उपलब्ध कराई जाएगी और लेखक का चयन जिला शिक्षा पदाधिकारी के द्वारा किया जाएगा, जो कक्षा आठ के नीचे का सरकारी विद्यालय के अध्ययनरत छात्र होंगे, तो उनकी सहायता से वे ले सकते हैं। और इसमें बताया कि जो दुर्घटनाग्रस्त शिक्षकों को सहायता का लाभ नहीं मिलेगा, ये बाद में जो दुर्घटनाग्रस्त हुए हैं। सामान्य शिक्षक, शारीरिक शिक्षक, ध्यान दीजिएगा यहाँ पे सामान्य शिक्षक, शारीरिक शिक्षक और उर्दू शिक्षक के लिए प्रश्न पुस्तिका अलग अलग होंगे। उर्दू शिक्षकों के लिए प्रश्न पुस्तिका उर्दू भाषा में रहेगा, यह भी क्लियर है। उसके बाद परीक्षा में क्या-क्या ले जाना है, नहीं ले जाना है, यहाँ पे चर्चा की गई है। क्या-क्या वर्जित है। शिक्षकों के लिए कोटि अथवा जाति कोटि का निर्धारण मूल आवेदन पत्र के आधार पर किया जाएगा। यानी कि जब शुरू में जिस से आप ज्वाइनिंग किए हैं, जिस कैटेगरी में, जिस आधार पे, उसी अनुसार से मूल आवेदन पत्र के आधार पर किया जाएगा। उसके बाद इसको आप सावधानी से पढ़िएगा, बहुत सारी बातें लिखी हुई है। यदि सभी पढ़ा जाए तो वीडियो लंबी हो सकती है, आप इसे रोक करके पढ़ सकते हैं। यदि किसी शिक्षक की नियुक्ति चयन समान श्रेणी में हुआ एवं वे आरक्षित श्रेणी के अंतर्गत आते हैं तो आवेदन पत्र के जाति कोटि में सक्षम पदाधिकारी द्वारा निर्गत प्रमाण के आधार पर आरक्षित श्रेणी अंकित करेंगे। यह भी आप समझ चुके हैं। हम लोग इसकी चर्चा किए हैं तेरह नंबर कॉलम की। इसमें पैंसठ से पचहत्तर प्रतिशत जो प्रश्न पत्र का प्रारूप होगा उसके बारे में कहा गया है। और यह आगे ऑनलाइन जो आवेदन आप भरेंगे, आवेदन पत्र भरने के लिए जो आवश्यक निर्देश है इस पे चर्चा की गई है। आपके पास भी पत्र अवेलेबल होगा, यदि नहीं है तो इसे आप रोक करके सावधानी से पढ़िएगा और इसी आधार पे ऑनलाइन आवेदन आपको करना है। आगे भी इसमें और भी कुछ बातें अंकित की गई है जिसे आप पढ़ सकते हैं। और भी कुछ है यह भी। तो इस तरह से आप इस प्रेस विज्ञप्ति यानी कि यह जो निर्देशिका है जो जारी किया गया है राज्य शिक्षा शोध एवं प्रशिक्षण परिषद के द्वारा, और यह मूल्यांकन से रिलेटेड पत्र है जिसे आप सावधानी से पढ़िए। के माध्यम से हम लोग इस बात को समझने के लिए उपस्थित थे कि जो शिक्षक अभी तक उस मूल्यांकन परीक्षा में यानी कि उस दक्षता परीक्षा में वो सफल हो रहे हैं, तो इस बार की दक्षता परीक्षा में ज़रूर वह सफल हों, यही मेरी शुभकामनाएं हैं। बस आज के वीडियो में इतनी ही चर्चा करनी थी। मिलते हैं अगले वीडियो में। Thanks for watching, good bye.